आज उन्ही चुने हुए प्रतनिधियों से सरकार बनने जा रही है भारत की और आगमन हो रहा है राश्टवती भवन में देश के नवनिर्वाचित पुधानमंत्री श्री नरेंत्रमोदी का उनकी कारों का काफिला धीरे धीरे राश्टवती भवन के प्रांगन की ओर अग्र लोगतांत्रिक प्रणाली की बात कर रहे थे संजीव और लोगतांत्र जो है वो विरासत समानता समरस्ता स्वतंत्रता स्विकारेता और समावेशीता के महतों पर जोर देती है और यहां पर सब की नजरें इस ओर टिकी है इस एतिहासिक समारोह में अब वशिष्ट अतीथियों का आगमन लगातार जारी दुनिया के सबसे बड़े लोगतंत्र फारत और सबसे बड़े लोगतंत्र के नव निर्वाचित प्रधानमंत्री सबसे बड़ी लोगतंत्रिक प्रक्रिया से गुजर कर लगातार तीसरी बार प्रधानमंत्री के तौर पर शबत लेने के लिए पधार रहे हैं राश्ट्रपती भवन के प्रांगन में उत्तर प्रदेश के वारणसी से बतौर सांसद दीसरी बार चुन कर आए हैं देश वासियों का अटूट भरोसा अपार जन समर्थन आत्मिये स्ने हैं और पिछले दस वर्षों में नरेंद्र मोदी ने अपने कुशल और बेहतरीन नेत्रितों से ये दिखाया है कि ये देश कैसे प्रगती के पत पर उरान भर रहा है समाज के कमजोर तब के से लेकर हर वर्ग की आकांग्शाओं को पूरा करने का काम किया है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के नेत्रितों में भारत सरकार ने एक बाद फिर नई उमीद के साथ शब्दों में अब क्या कहें जो उट्सा है आप उनका स्वैम अनुभव करें सबका आभार स्वीकार करते हुए नवने बाचित पुर्हान मंत्री श्वी नरेंद्र मोदी तीस्वी बार इस देश की बागदोर समभलने के लिए तया और तीस्बमीद के लिएी नरेंद्र मोदी की उस प्रच का थी नरीकार साथ बाहं के जुप बाझरमोदी की बहुं मिलीत अडिए जब स्वेंदेत्र मोदी थूश्ट हो गीतमे इस पूए झाल